नमस्कार स्वागत है आप सभी का सीनवी से आवाज पर आप देख रहा है खिलाडी नमबो वन मार्किट के आक्शन पर माई नजरे रहेंगी फ्राइडे का सत्र और भारतिय बाजारों में अच्छी खासी मुनाफ़ा वसूली बनती भी दिखाई दे रही है निफ्टी आपक 630 अंकों की घरावट देखने को मिल रहे है निफ्टी भी स्क्रीन पर लेकर आईएगा निफ्टी बैंक की भी हालत नासाज ही दिखाई दे रही है 980 अंकों का नुकसान यहाँ पर और साथी साथ मिड कैप लहू लुहान है लहू लुहान इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इ 1300 पॉइंट से जादा का नौक और अडवांस टिकलाइन रेशियो का हाल अगर आप देखेंगे तो यह 1 इस्टू 12 है यानि कि अगर 13 स्टॉक्स ट्रेड हो रहे हैं उसमें से 12 स्टॉक्स है जो मंदी की घरफ्त में समय कारोबार कर रहे हैं यह है स्थिती इस मार्किट की प 20 M&M और Reliance में भी आज हम देख रहें कुछ-कुछ मुनाफ़वसूली हावी ITC थोड़ा सा resilient है क्योंकि decent performance था लेकिन access नंबर से पहले Sun Pharma quota के दूसरे counters हैं जहां से कुछ-कुछ support बनता हुआ दिखाई दिया है लेकिन mood बिगडा हुआ है और खासी गिरावर्ट के साथ मार परनीती होनी चाहिए हमारे जानकारों की क्या returns बने हैं वो सब पहले आपकी screen पर लेकर आएंगे देखेगा स्थिती क्या उभर कर आ रही है हमारे तीनों ही जानकारों के बीच जहां पंकच 10% के returns होल कर पाए है मधूर 1.5% के ओम माइनिस 0.9% पर हैं तो यह है आपके लि बात करते हैं पंकच कैसे पढ़ेंगे क्योंकि यह Friday का session भी market बिखर रहा है and good morning everyone on the panel हर्दा जी Dave first से मैं एकी बात कह रहा हूं कि Nifty अभी scalping zone में है और मतलब sell on rise वाला ही mood रहेगा throughout the week हम लोगों ने देखा कि Nifty consistently deteriorate होते हुए हमको नजर आया है अगर हम Yafis के stats देखते हैं तो बहुत brutal selling देखने मिली है और यह selling हो सकता है कि अभी और भी ज्यादा गहराई में जा सकती है मेरे ख्याल से Nifty के अंदर अभी यहां से और 1000 का decent cut यहां से नजर आ रहा है तो मेरे ख्याल से अभी भी अगर कोई भी pullback मिलता है तो definitely sell करना चाहिए definitely जैसे आप आपकी commentary में बता रहे थे कि 24200 के नीचे आया बहुत crucial level है अगर यह 23,950 की level और भी significantly अगर cross कर देता है तो within a take 23,400 के number some लोगों को charts पे देखने मिल सकते हैं 23,400 तक के levels देखने को मिल सकते हैं ऐसी सिती में मधू क्या फिर short side के सौदे आप aggressively लेना शुरू करें जैसा कि अगर दर्शिक comfortable है और बहुत ही जादा उनको okay है sell side पे करना तो यह opportunity बहुत अच्छी बन सकती है sell side पर है करके आप पैसा कमाने की क्योंकि जैसा बंकर जी ने भी बोला Nifty पुरी तरीके से पींचे के तरफ ही है काफी लीक है इस पूरे हफ़ते ही in fact 24,400 के levels पर भी अच्छी वाली हमें call writing देखने को मिली है बैंक Nifty की भी बात करें तो महाँ पे भी 50,000 का जो support है वो absolutely breach कर दिया है और जहां next support देखा जा सकता है वो काफी नीचे 50,200 के आसबास देखा जा सकता है तो कहने का मतलग यह है कि दरशकों को investors को definitely पचाव में रहना चाहिए पोड़े कुछ sector specific अगर आप बात करें तो pharma में थोड़ी सी आप एक ठीक लग रहा है ऐसा बोल सकते है उसके कुछ counters but all in all cautious रहिए और sell side पर ही रहिए ओके cautious रहिए sell side पर रहिए ओम आपकी approach क्या रहेगी क्योंकि देखिए जहां पर थोड़ी बहुत आप सुरक्षा की सुरक्षा कवच ढूंडते हैं वो भी test होने लगे हैं इस तरह के market में जी good morning यहां पर जैसा कि हमने सभी ने बात के कि nifty और bank nifty दोनों ही trend अब यहां से change हो चुगा अगर हम product range के बात करें तो यहां पर अभी तक क्या आता है जो sell side जो आ रहे थे वो absorb हो रहे थे बट यहां पर trend अब यहां से reversal हमें बिल्कुल यहां पर narrowed और यहां पर squid हमने देखने को मिल रहा है यहां पर और nifty और bank nifty दोनों crucial level पर है यहां पर 24,000 के edge पर है और bank nifty 50,000 के edge पर है तो एक दोनों एक हम role important role है important level से 24,000 के नीचे obviously यहां पर बायस वहां पर participant उतना करना पसंद नहीं करेंगे वहीं पर और फिलाल के लिए investor को अभी यहां पर अपने portfolio को वेबर review करना जाए साथी साथ यहां पर जो पिछले last 2-3 मेने में जो poster boy बने रहे थे जो small cap small cap और defense कुछ एक ऐसे sectors थे जहां पर जहां पर जहांने काफी अच्छा return पर दिया था बट उनका trend अप completely change होता हुआ दिखाई दे रहा है तो ऐसे stock से हमें specifically बचना है तो ट्रेज लेना शुरू करते हैं ओम पहले आपका portfolio हम screen पर लेकर आ हैं और मैं notice कर रही हूँ आपने in fact दो ट्रेज से exit किया अप ATM में unfortunately stop loss trigger हुआ नया trade क्या रहेगा एल साइड में रहेगा यहां पर HAL क्या और यहां पर में future का भाव चल रहा है एप्रॉक्स 4130 के एप्रॉक्स है यहां पर इसके stop loss रखेंगे 4220 का यहां पर टारिट रहेगा 3900 3900 के लिए HL हिंदस्तान एरोनॉटिक शॉट करने की राय फिलहाल दी गई है चले अब मधू का portfolio लेकर आते विप्रो के short trade को यह अभी भी hold कर रही है green ply जो तेजी वाला trade था वहां पर stop loss trigger हुआ मधू नया stock मेरा नया stock रहेगा sell side पे ब्रिटानिया का बात करें गर उसके technical speed तो एक long term support breach हुआ है कल 5700 का तो उमीद है कि इसका जो target है 5320 का with a stop loss of 5777 यह maintain होना चाहिए बात करें इसकी अगर निप्टी के comparison में तो भी यह काफी down है FMCG सेक्टर की बात करें तो वो भी काफी down है तो all in all इसमें एक अच्छा sell side का trade बन जाए पंकर आपके portfolio में जो भी trades थे वो कल आपने निप्टा लिए अंबर अच्छा खासा पैसा कमा कर गया आपके लिए exit के आपने hood को से बताईए आज का trade अच्छा जीग बजाज आटो में sell करने की सला रहेगी 10,025 की range में अभी फिलाल ये trade कर रहा है देखिए ये बहुत crucial level है 10,000 की make or break level है लेकिन market का जो सिनारियों देख रहे हैं और जो draggers है आटो सेक्टर ये बहुत बड़ा dragging point की तरफ है मैं सिर्फ 1% का यहां पर stop loss रखना चाहूंगा 10,125 रुपए का यहां पर stop loss रहेगा और target रहेगा 9,750 750 का target और यहां पर तेजी की position लेकर चले ये फिलाल 10,125 के आसपा stop loss लगाएंगे लेकिन एक और short side का trade आपकी screen पर है चले एक काम करते लेंगे एक break प्रेके बाद देखते हैं मैं जानकार इसमें नया trade देंगे या फिर कुछ time लेना चाहेंगे इस market को थोड़ा सा settle होने के लिए जब लॉटेंगे JSW Energy के management से भी होगी बातचीत second quarter के numbers और आगे के outlook पर अब देख रहे हैं खिलारी number one और अब बात करेंगे JSW Energy के नतीजे आ चुके हैं नतीजे इस quarter में आप कह सकते हैं थोड़े से flat ही रहे हैं eye growth एकदम support है EBITDA में करीब 10% तक का दबाव देखने को मिला margins घटकर 54% के आस-पास आया है profitability एकदम flat रही क्या हुआ इस quarter में मैं साथ कंपनी के M.D. और C.O. शारत महेंद्र है शारत जी जैसे में मैं मैं मैंशन करी रही थी कि नमबस थोड़े से muted है कोई खास वजा इसकी अगर हम यह देखे कि यह एक regulated business है और जैसा हमने देखा कि हमारा generation growth है 14% का as compared to जो country में हमने witness किया है 5.8% का growth इसमें hydroacid जो हमारा एक है यह regulated business है और after 12 years depreciation reduces from 5.2 to 1.3% वो हमने देखा है जो होना था यह one time phenomena था जो true up में होता है जिसकी वज़े से revenue और EBITDA दोनों में impact आता है तो यह एक known phenomena था as nothing unexpected हमारा generation in fact hydro में country में जो generation growth है वो almost करीब 4% का हुआ है बट हमारा hydro generation growth is more than 21% 18% का growth हमारा hydro generation में है तो यह एक it is only because of the regulated asset और जो इसमें 12-13th year से change in depreciation था जिसका impact revenue as well as EBITDA दोनों पे आता है मैं फिर आपसे एक चीज़ और समझना चाहूंगी मैं आपके merchant tariff spreads देख रहे थी उसमें भी कुछ कमी देखने को मली है तो यहां पर क्या situation कोई यह क्या बस quarter के लिए है या फिर कुछ improvement आगे नजर आ सकती है see merchant में अगर हम देखें कि demand growth अच्छी रही है करीब 27% की growth रही है but tariffs में almost 30% reduction हुआ है tariff जो last year इस quarter में quarter 2 में 5 रुपे 90 पैसे जो tariff था वो 4 रुपीज 50 पैसा 4 रुपे 50 पैसे का tariff average merchant tariff हुआ है इस quarter में और coal prices अगर हम देखें stable रहे हैं जिसकी वज़े से spreads में definitely pressure आया है in general but एक phenomenon यह देखना होगा कि last year हमारे case में impact limited रहा है इतना बड़ा impact नहीं रहा है क्योंकि हमारा कुछ portion domestic coal linked जो plant हमारा इंड भारत का unit 1 last year नहीं था इस समय पे वो commission हो गया था तो उस ने जो हमको domestic coal पे spread दिया तो उसकी वज़े से जो हमारा spread है वो as compared to what has been witnessed by industry उसके comparison में bitter रहा है okay sir demand क्योंकि आपने mention की summer में हमने peak demand देखी है और उसको आपने बखु भी enjoy किया लेकिन इस quarter में I think monsoon का भी impact रहा और आगे of course winter season demand रहेगी तो वो कितनी pick up हो सकती है देखे इस बार हमको quarter 2 एक last year से जब हम compare करते है quarter H1 को भी compare करें तो पिछले साल के comparison में दो phenomena's हैं जिसकी वज़े से availability improve हुई supply की वो एक तो था कि hydro generation last year अच्छा नहीं था जो इस बार better रहा है काफी तो वो एक power availability monsoon में थी प्लस जो हमारे renewable के assets पिछले एक साल में commission हुए है capacity जो last year की record capacity commission हुई थी तो वो भी additional capacity available थी तो उसकी वज़े से supply side में availability better थी as compared to last year उसके बाद में extended monsoons जिस तरह से हुआ है उसकी वज़े से भी demand में impact आया था बट हम एक समझते हैं कि second half of the year जैसा हम जानते हैं कि manufacturing activities and other normally improve infrastructure construction तो demand हमको we are confident की will come back इस quarter में जो demand muted रहा है उसमें एक चीज़ जरूर से देखना है कि about 1.6% का demand growth हमने देखाया quarter 2 में but हमको यह remember करना होगा कि last year quarter 2 में 11.2% का growth था तो एक larger base पे यह 1.6% का growth हुआ है which is in itself a positive sign so going forward हम expect करते कि from quarter 3 things will definitely in terms of demand will be better than what we have witnessed okay third quarter onwards demand में और pick up और उसका reflection numbers में आएगा generation की स्तिती क्या रहेगी अगर उस पर भी एक update हमारे साथ share कर सके see quarter 2 तक अगर हम देखें तो हमारी h1 में demand growth जो है हमारा generation growth 14% का रहा है और यह 14% दोनों thermal में भी 14% है और renewable energy में भी 14% का generation growth है और renewable energy में जो growth है वो because of better hydro generation और साथ में जो हमने wind capacity हमने जो commission करी है यह दोनों reasons हैं जिसकी वज़े से यह demand growth है और thermal में हमारे बहुत रतनागिरी और विजयनगर plants as compared to last year better perform करें हमारा जो long term overall portfolio है उसमें 9% का increase हमने देखा है generation में और इंड भारत का जो हमारा unit commission हुआ उसने भी more than 450 million units हमको इस साल में दिया तो यह positive factors है for thermal और renewable energy में hydro and wind capacity edition और जहां तक capacity edition का है हमने अभी तक जो capacity edition इस साल में किया है वो करीब करी 700 megawatt का है और हमने जैसा की बोला है कि इस साल के end में हम 10 gigawatt capacity पहुँच जाएंगे वो absolutely track पे है और अगले 6 महीने के अंदर हम expect हमारा हम we are confident कि हमारी करीब करीब 2 gigawatt से की commissioning से उपर की commissioning अगले 6 महीने में हो जाएगी जिसका हमको full benefit आने वाले साल में मिलेगा बहुत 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 शुक्रिया हमारे समय निकालने के लिए चले लेंगे एक चोटा सा break break के बाद focus खिलाडी number one पर और of course आपके लिए update भी लेकर आएंगे अब देखरें खिलाडी number one और अब पंकच के पास मेरे ख्याल में भजाज आटो की sell call के साथ एक और trade है पंकच क्या जोड रहा है जी हिंद copper metal sector में थोड़ी मंदी दिख रही है retrist value के करीब है बिल्कुल भी 278.40 की range में इसको बेचने की सला रहेगी हिंद copper को with a stop loss of 285, target जो रहेगा 260, हो सकता है कि इसको थोड़ा सा एक दो दिन के लिए hold करना है तो करना होगा लेकिन eventual targets would be 260 ओके तो 260 का target रहेगा 285 का stop loss यह है फिलाल एक और short side का trade मदू और उम जगा रख रहे हैं और शायद दिन के दौरान नए trades जोड़ेंगे लेकर आते हैं आपके लिए पूरा recap और हमने in fact एक short call के साथ शुरुबात किये है हाल 3900 के लिए short करने की सला है 42.20 stop loss है इसके बाद मधू का विप्रो sell call का trade अभी भी hold कर रही है यह नया जो आया है वो है Britannia 53.20 के लिए 57.77 इनका stop loss है दोनों मन्दी के trades अब इनके portfolio में और साथ ही साथ पंकच देखिएगा तो पंकच ने shot किया है 79.750 के लिए बजाज ऑटो 10,125 stop loss और हिंदुस्तान कॉपर में भी shot का trade है 260 का target 285 का stop loss overall returns की situation अब आपकी screen पर लेकर आते हैं मन्दी के trades के साथ ही हमारे जानकार जा रहे हैं और returns कहां पर कैसे बैट रहे हैं वो आपके सामने हैं पंकच के returns 9% के लेकिन कल और आज का खामियाजा भारी पड़ाय हो ओम पर और मधू के portfolio में भी अब हलका सा negative टिक देखने को मिला है बता दें कि money control पर दिये गए विचार एक्सपर्ट के अपने नीजी विचार होते हैं website या management इसके लिए उतरदाई नहीं है users को money control की सलहा है कि कोई भी इनिवेशन इंडले लेवी से पहले certified expert की सलहा ले बद्दी में किसी है आई हमारी ओतर चपने साथ dapat रजने का शेटर नहीं है हो providers कि경णे बhthalqu ऑ should work